बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर बीपीएससी चेयरमैन की तरफ से बहुत बड़ी घोषणा की गई है और इस घोषणा के बाद B.Ed अभ्यर्थियों का परिणाम जो है वो जारी नहीं होगा और बहुत बड़ा झटका B.Ed अभ्यर्थियों को लगने वाला है। हम आपको पूरी अपडेट देंगे कि आखिर में मामला क्या है, क्या-क्या चीजें होंगी, रिजल्ट कब तक जारी होगा, क्या कार्यक्रम आया है, कितने कम नंबर वालों का सिलेक्शन होगा, पूरी अपडेट पर बात करेंगे। उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि बिहार शिक्षक भर्ती से संबंधित हर एक लेटेस्ट अपडेट पा सकें। सबसे पहले बात करते हैं कि मामला क्या है। अध्यापक नियमावली के खिलाफ एक याचिका दायर हुई है जिसकी जो सुनवाई है वो 29 अगस्त 2023 को होगी और यह याचिका बिहार में दायर हुई है। शिक्षक भर्ती परीक्षा रद्द करने की मांग है इसमें, जिसको लेकर 28 को संघ हाई कोर्ट करेगा सप्लीमेंट्री फाइल। इस पर एक सप्लीमेंट्री भी 28 तारीख को फाइल की जाएगी। और ये जो पूरा फाइलिंग है ये पटना हाई कोर्ट में होने जा रही है। किस लिए होने जा रही है? जो 24, 25, 26 तारीख को बीपीएससी ने परीक्षा कराई है उसको लेकर ये याचिका फाइल की जा रही है। और यहां पर याचिका संख्या भी आ चुकी है बानवे छप्पन ऑब्लिक दो हजार तेईस, जिसकी सुनवाई 29 अगस्त को होगी। यहां पर प्रमुख मांगे हैं कि बिहार शिक्षक भर्ती की जो परीक्षा बीपीएससी ने कराई है वो रद्द की जाए। 11 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट से आए फैसले के अनुसार B.Ed को प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर किया जाए। बीपीएससी ने परीक्षा कार्यक्रम शुरू होने के बाद नेगेटिव मार्किंग हटाई है, इसलिए इस परीक्षा को रद्द किया जाए। BPSC cut off जो मिनिमम कट ऑफ है उसको कम करने जा रहा है, इसलिए परीक्षा को रद्द किया जाए। तो ये कुछ प्रमुख मांगे हैं और इसी कारण से ये परीक्षा रद्द हो सकती है। लेकिन B.Ed को यहां से बाहर नहीं हुआ है, B.Ed पहले से ही। आप देखिए, अतुल प्रसाद ने कहा कि डीएलएड और B.Ed डिग्री धारक प्राथमिक शिक्षकों का मेरिट लिस्ट एक साथ ही बनेगा, ठीक है, लेकिन डीएलएड डिग्री धारकों का रिजल्ट 20 से 25 सितंबर के बीच में जारी होगा। जी हां, देखिए आपका जो रिजल्ट है वो 20 से 25 सितंबर के बीच में जारी हो जाएगा। इसी प्रथम चरण में माध्यमिक का, उच्च माध्यमिक शिक्षकों का रिजल्ट भी जारी किया जाएगा।
इसी के साथ सफल अभ्यर्थियों के दस्तावेज का सत्यापन भी शुरू किया जाएगा, जिसके माध्यम से उन्होंने ट्वीट भी किया है कि आप अपने दस्तावेज के सत्यापन के लिए दस्तावेजों की तैयारी कर लें, क्योंकि जल्द ही सत्यापन का कार्य शुरू होने जा रहा है। उन्होंने बताया कि पीआरटी के लिए B.Ed डिग्री धारकों का रिजल्ट तब तक नहीं आएगा जब तक उनकी पात्रता संबंधी स्थिति पूरी तरह से स्पष्ट नहीं हो जाती। देखिए, यहां से रोका गया है और इसको लेकर उन्होंने ट्वीट करके भी जानकारी दी है और साफ किया है कि B.Ed अभ्यर्थियों का जो परिणाम है वो हम नहीं जारी करेंगे, तब तक नहीं जारी करेंगे जब तक एनसीटीई कुछ अपना स्पष्ट दिशा निर्देश B.Ed को लेकर नहीं जारी करती है कि B.Ed को प्राथमिक में रखना है, कैसे रखना है या नहीं रखना है। तब तक हम B.Ed के परिणाम को रोक के रखेंगे। और लेकिन जो डीएलएड के छात्र हैं उनका हम अलग से परिणाम जारी करेंगे, मेरिट जारी करेंगे और उनका जो हम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यानी कि दस्तावेज का जो सत्यापन है वो भी करवाएंगे और आगे नियुक्ति प्रक्रिया भी करवाएंगे, लेकिन B.Ed अभ्यर्थियों को हम रोक के रखेंगे, ये उन्होंने स्पष्ट कर दिया है। तो पूरा कार्यक्रम भी घोषित हो चुका है और सब कुछ आ चुका है। अब किस कट ऑफ वालों अब के अभ्यर्थियों का सिलेक्शन होगा, कट ऑफ कम कितनी जाएगी, तो बीपीएससी चेयरमैन की तरफ से यह भी घोषणा की गई है कि जो कट ऑफ है, जो मिनिमम कट ऑफ तय है सामान्य की 40 फीसदी, ठीक है, फिर यहां पर ओबीसी की यहां पर से तय है 32 फीसदी, फिर 30 फीसदी किसी किसी कैटेगरी में तय है। तो इस कट ऑफ को कम किया जाएगा। मान लीजिए 40 है तो उसे 38 किया जाएगा, 32 है तो 30 किया जाएगा, 30 है तो 28 किया जाएगा। कट ऑफ को कम किया जाएगा और कट ऑफ को कम करने के साथ जो मेरिट लिस्ट है वो तैयार की जाएगी। तो ऐसी स्थिति में अगर आपके 60 से 70 उत्तर सही बन रहे हैं तो आप अपना सिलेक्शन 99% समझ सकते हैं कि यहां पर कंफर्म है, आप सिलेक्शन पा सकते हैं, ठीक है। और अगर आप बाहरी राज्य से हैं तो कम से कम आपके 70 से 80 प्लस यहां पर बनने ही चाहिए, इस बीच में बनने चाहिए। अगर 80 प्लस हैं तो आप एकदम कंफर्म मान के चलें कि आपका प्राथमिक शिक्षक भर्ती बिहार में चयन कंफर्म है। तो ये बिहार शिक्षक भर्ती से संबंधित कुछ लेटेस्ट और महत्वपूर्ण अपडेट थी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।